Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. Friends, मैंने लास्ट वीडियो आप लोगों को Vacent Seats के इंफॉर्मेशन के रिगार्डिंग uh, बताया था, तो उसमें थोड़ा सा चेंज है, वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी लिख सकते हैं। ये जो मैंने इस साइड में ब्लैक में लिख रखा है, ये अभी लेटेस्ट सीट है और जिसमें मैंने बस इधर टिक लगाया है लेफ़्ट साइड में, वो समझिए आपका जो है जो सीट जितनी मैंने बताई थी उतनी ही है। तो कुछ कॉलेजेस में चेंज है, वहाँ पे वो आपको बताएंगे। तो एक बार सबसे पहले देखिए कि सेकंड राउंड की काउंसलिंग के लिए जो टोटल सीट्स आपका है 467 सीट्स टोटल खाली है मैं या वैकेंट है सेकंड राउंड की काउंसलिंग के लिए। ये सीट हो सकता है काउंसलिंग के टाइम पे थोड़ा सा और इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो सकता है, डिपेंड करता है कि कुछ स्टूडेंट्स को अपग्रेड होगा, कुछ स्टूडेंट सीट छोड़ देंगे, तो हो सकता है इसमें और भी चेंजेस आ सकते हैं। लेकिन अभी लेटेस्ट जो है टोटल 467 सीट्स वैकेंट है। उनमें से जो चेंजेस यहाँ पे आप देख रहे हैं, सबसे ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे जो है शारदा मेडिकल कॉलेज में मैंने 5 सीट्स दिखाया था, उसमें टोटल 56 सीट्स वैकेंट है अभी। इससे क्या समझ में आता है? इससे ये समझ में आता है कि हो सकता है शारदा मेडिकल कॉलेज का जो कट ऑफ 500 प्लस गया था वो हो सकता है 500 से थोड़ा सा डाउन भी हो सकता है, लेकिन ये उम्मीद नहीं कर सकते जस्ट because सीट्स टोटल कम है, बच्चों ने अप्लाई काफ़ी किया है, बट फिर भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं। बाकी uh, जो मैंने TMMC मुरादाबाद में पहले जो बताए थे वो अभी भी उतनी ही सीट्स हैं। FHMC में भी उतनी ही सीट्स वैकेंट है जितने बताए थे। कैरियर में नॉन माइनॉरिटी में मैंने 19 बताए थे, यहाँ पे 20 सीट्स खाली है। इंटीग्रल में माइनॉरिटी में 3 बताए थे, 4 सीट खाली है। एरा मेडिकल कॉलेज में आपका 18 सीट्स नॉन माइनॉरिटी में एंड माइनॉरिटी में 0 सीट्स वैकेंट है। वेंकटेश्वर में 9 बताए थे, 10 वैकेंट है। TS मिश्रा में 8 बताए थे मैंने, 9 सीट्स वैकेंट है यहाँ पे। SRMS बरेली में मैंने 14 बताए थे, 15 सीट्स वैकेंट है। सरस्वती उन्नाव में 19 बताए थे, 21 सीट्स वैकेंट है। रोहिलखंड में आपका 13 नहीं 15 सीट्स वैकेंट है। बाकी प्रसाद में 10 सीट्स वैकेंट है। निम्स में मैंने 8 बताए थे, 9 सीट्स वैकेंट है। KM मथुरा में 18 सीट्स वैकेंट है। KD मथुरा में 5 सीट्स वैकेंट है। GS medical college में 9 एंड हेरिटेज में 11 एंड hind sitapur में 2 एंड सरस्वती हापुड़ में 9 सीट्स वैकेंट है। तो आप चाहें तो इसका एक बार स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं कि किस मेडिकल कॉलेज में कितनी सीट्स वैकेंट है, उसके हिसाब से आप लोग अपनी चॉइस फिलिंग को करेंगे। फिर से मैं बता रहा हूँ, जिन बच्चों के मार्क्स कम हैं उन बच्चों के पास में अगर माइनॉरिटी वाली ऑप्शंस है, अगर माइनॉरिटी का आप लोगों के पास में तो माइनॉरिटी की माइनॉरिटी स्टेटस का फ़ायदा अब आप लोग उठा सकते हैं ताकि आपको कॉलेज इजीली मिल जाए। Okay, so this is all about that total 467 seats are vacant for the second round of second round of UPNEET counselling. Okay, thank you everyone for watching. Have a great time. Bye bye.